योग गुरु बाबा रामदेव एक वाइरल वीडियो के बाद विवाद खड़ा होता नजर आ रहा है रामदेव के इस वाइरल वीडियो में वह कथित तौर पर अन्य पिछड़ा वर्ग के खिलाफ टिपड़ी करते दिख रही है हाला कि विवाद खड़ा होने के बाद रामदेव यह स्पष्ट करने के लिए आगे आए कि उन्होंने अपने बयान में AIMIM नेता अस्दुदीन OVC पर निशाना साधा था उनका इरादा OVC समुदाय का अपमान करना नहीं था यह विडियो सोशल मीडिया पर तेजी से वाइरल हो रहा है दरसल इस विडियो में रामदेव को सुनकर ऐसा प्रतीत हो रहा है कि वह OVC समुदाय के खिलाफ ही टिपड़ी कर रही है क्योंकि बात के संदर्ब में जाती की बात ही हो रही है वीडियो में राम देव पहले खुद को बाहमन बता रहे हैं उसके बाद OBC कह रही है हालां कि वीडियो पर वेवात खड़ा होने पर बाबा राम देव को सفाई देने के लिए मीडिया के सामने आना पड़ा इस दौरान उन्होंने कहा देखिए, मेरे बयान को गलत तरीके से लिया जा रहा है, मैंने OVC कहा था, OBC नहीं उनके, OVC के वन्शज राष्च विरोधी थे, मैं उन्हें गंभीरता से नहीं लेता, मैंने OBC समुदाय के बारे में कुछ नहीं कहा था, घटना के वाइरिल वीडियो को NDTV द्वारा स्वत प्यापित नहीं किया जा सका है, लेकिन इसमें कथित तोर पर बाबा रामदेव को अपनी ब्रामन पहचान की घोशना करते हुए और अगनीहोतरी ब्रामन सहित विभिन्न ब्रामन गोत्रों को सूची बद करते हुए दिखाया गया है, योग गुरु ने बताया मेरा मूल ब्रहमा है, मैं अगनीहोतरी ब्रामन हूँ लोग कहते हैं कि बाबा जी OBC है, मैं वेदी ब्रामन, विवेदी ब्रामन, त्रिवेदी ब्रामन, चतुरवेंदी ब्रामन हूँ, मैंने चार वेद पढ़े हैं, विडियो वाइरल होने के बाद, सोशल मीडिया पर कई लोगों बॉइकोट पातंजली लिखकर विरोध किया और पिछड़े समुदाय के कथित अपमान के लिए बाबा रामदेव की आलोच ना कि पातंजली बॉइकोट का जो चला रहे हैं ऐसा देखो ओएसी उसका उसके पुरवजों का हमेशा देशद रोही सोच रहा है उसके बारे में हम कोई गंबिर का से नहीं है ओबी सी का नहीं है ओबी सी का आमने कभी कुछ उल्टा नहीं बोना